Hello Friends, मैं आपका राहुल भैया और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल Target board exam में। तो दोस्तों हम लोग तीन से चार सब्जेक्ट का मॉडल पेपर देख लिए हैं, दो से तीन सब्जेक्ट और बचे हुए हैं, जैसे सोशल साइंस हो गया जिसका हम आज देखने वाले हैं, और एक संस्कृत बचा हुआ जिसका हम कल देख लेंगे। अब मॉडल पेपर का मैं आप लोगों को पैटर्न बता दिया, फिर उसके बाद मैं इसका सॉल्यूशन लाऊंगा, क्योंकि देखिए लास्ट समय चल रहा है, दो से तीन महीने केवल आपके बोर्ड एग्जाम में बचे हुए हैं। अब इसमें हमें ज़्यादा ज़्यादा पी वाई क्यूज लगाने हैं, मॉडल पेपर को सॉल्व करना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लगाने हैं, क्योंकि बोर्ड पेपर में यही सब काम आते हैं। ठीक है, जितना आप इसका प्रैक्टिस करे रहेंगे लास्ट समय में, उतना आपको जब पेपर में बैठेंगे तो वहाँ पर काम आएगा। तो चलिए देख लेते हैं सामाजिक विज्ञान का पेपर कैसा आएगा, कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे और इसका पैटर्न क्या रहने वाला है। तो वही चीज़ें, समय तीन घंटे पंद्रह मिनट आपको दिए जाएंगे, पूर्णांक आपका सत्तर होगा और यहाँ पे कुछ निर्देश दिए गए हैं जिन्हें आपको अच्छे से पढ़ लेना है। ठीक है, जो जो कहा गया है जिसको फॉलो करना है वैसे ही आपको काम करना है पेपर में। अब आते हैं खंड अ। खंड अ में मैं आपको बता दूं कि बीस बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। ठीक है, एक एक बहुविकल्पीय प्रश्न एक अंक का होगा, तो बीस नंबर का तो बहुविकल्पीय प्रश्न ही पूछा जाएगा। तो अगर आप हर चैप्टर को थोड़ा थोड़ा भी पढ़े हुए हैं तो बहुविकल्पीय प्रश्नों को तो आसानी से सॉल्व कर लेंगे। जैसे पहला प्रश्न है कि राष्ट्रवाद का उदय सर्वप्रथम किस देश से हुआ, जर्मनी, फ्रांस, इटली या ब्रिटेन। अब देखिए आप लोगों को क्वेश्चन देखना है और बीसों जो एम सी क्यू दिया गया है उस इसका उत्तर आपको स्वयं से देना है। ठीक है, और अगले वीडियो में जब मैं इसका सॉल्यूशन लाऊंगा तो आपको देखना है कि आपके कितने प्रश्न सही हुए थे। ठीक है, इससे आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी कितनी हुई है। दूसरा प्रश्न है कि ड्यूक मैटरनिख ने सामाजिक व्यवस्था का सबसे खतरनाक दुश्मन किसको माना। ठीक है, रूसो, विक्टर इमैनुएल, कॉल्विन या जूसेपी मेस्सिनी को। ऐसे ही अगला प्रश्न है कि सूती कपड़ा मिल की रूपरेखा किसने रखी, John Wright, Richard Arkwright, Andrew Carnegie या जेम्स वाट ने। ठीक है, ऐसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे, बीस पर बीस प्रश्न होंगे। देख सकते हैं आप कैसे कैसे प्रश्न पूछे गए, ज़्यादा कठिन नहीं है। अगर आप चैप्टर को पढ़े हैं तो आपको तो कठिन नहीं ही लगेगा। अब जो कुछ नहीं पढ़ा है उसके लिए तो डिफिकल्टी ही होगा। ठीक है, बारह नंबर प्रश्न दिया है कि निम्नलिखित को सुमेलित करते हुए सही विकल्प का चयन कीजिए। अब देखिए ये थोड़ा सा अलग दे दिया। ये क्या होता है कि ये हायर स्टडी में, यानी जब किसी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं वहाँ पर ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए यहाँ पर भी पूछ दिया, आप पूछ दिया कि इसको आप सुमेलित कीजिए, विकल्प आपको नीचे मिलेगा ना कि यही इसी को विकल्प मार के चले आइएगा कि भाखड़ा नांगल का नर्मदा, चलो भाई ठीक है विकल्प मार दीजिए। तो ऐसा नहीं करना है, इसका विकल्प नीचे है, आपको सुमेलित करना है कि पहले क का कौन सा होगा, ख का कौन सा होगा, ग का कौन सा होगा और घ का कौन सा होगा, जो यहाँ पर दिया हुआ है। इसमें से जो ऑप्शन करेक्ट है आपको टिक लगा देना है। ठीक है, अगला प्रश्न देख लेते हैं। तो तेरह नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से प्राथमिक क्षेत्र का क्रियाकलाप नहीं है। मछली पकड़ना, कृषि, गुड़ बनाना, डेयरी। अब इसमें से कोई दो भी हो सकता है, कोई एक भी हो सकता है। तो आपको ऑप्शंस में दिए गए हैं नीचे कि केवल क, दूसरा है ब, क एवं ग, तीसरा है स, क, ख एवं घ यानी सारे, और स, अब सॉरी स जो दिया है वो ऑप्शन दिया है। ऐसे द में दिया है ख एवं घ। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। तो ऐसे ही प्रश्न बीस प्रश्न होंगे जो कि बीस नंबर का होगा। अब आता है खंड ब जो कि पचास अंक का होगा। ये वर्णनात्मक प्रश्न होगा, यानी इसमें आप लोगों को लिखना पड़ेगा, जितने अंक का प्रश्न होगा उतना वर्ड आपको लिखना पड़ेगा। जैसे खंड ब में है वर्णनात्मक प्रश्न, उत्तर लगभग अस्सी शब्दों में आपको देना है। और यहाँ पर देख सकते हैं दो प्लस दो यानी चार नंबर का क्वेश्चन है। प्रथम विश्व युद्ध के पश्चात होने वाले महामंदी के दो कारण बताइए। एक कारण दो नंबर का है, तो एक कारण दो नंबर का है तो दो कारण आपको देना है, तो चार नंबर यहाँ से मिल जाएंगे। और ध्यान देना दोनों कारणों को मिलाकर अस्सी शब्द होने चाहिए, ठीक है। अथवा में अगर वो नहीं आता है तो इसको कर सकते हैं कि उन्नीस सौ अट्ठाईस से उन्नीस सौ चौंतीस के मध्य होने वाली महामंदी का भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ने वाले दो प्रभावों की व्याख्या कीजिए। इसमें भी दो प्रभाव बताने हैं, अस्सी शब्दों में लिखना है, चार नंबर का प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है कि सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र की आत्मा है, इस कथन की कारण सहित पुष्टि कीजिए। अब देखिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि इन प्रश्नों को कौन सॉल्व कराएगा, मैं इसका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। इस समय मैं केवल आपको पैटर्न बता रहा हूं कि पेपर कैसा आएगा, टेंशन आपको नहीं लेना है। मैं सारे सब्जेक्ट को सॉल्व कराऊंगा जिस जितना मॉडल पेपर है आपके पास। और ऐसा नहीं है कि जो केवल यूपी बोर्ड ने ऑफिशियल अपलोड किया है कि केवल उसी को सॉल्व कराऊंगा, बल्कि दो हज़ार तेईस का जो मॉडल पेपर होगा और स्वयं मैं अपने से बना करके मॉडल पेपर उसका भी सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है। तो इतने सारे आप मॉडल पेपर सॉल्व कर लेंगे कि जब पेपर में जाएंगे तो हर प्रश्न आपको ईजी ही लगेगा, ठीक है। तो दूसरे का अथवा में है वर्तमान परिप्रेक्ष्य के में जाति में राजनीति एवं राजनीति में जाति कथन की व्याख्या कीजिए। तो ऐसे ही देख सकते हैं ये सारे शब्द जो हैं, मतलब क्वेश्चन जो हैं अस्सी वर्ड में आपको लिखना है, ठीक है। अब वर्णनात्मक दो आता है, यानी खंड अगला मान सकते हैं इसको, उत्तर लगभग डेढ़ सौ में आपको देना है, ठीक है। तो जैसे पांचवा प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन क्यों चलाया, किन्हीं दो कारणों को लिखिए, इसे इन्होंने स्थगित क्यों कर दिया। तो इसमें तीन प्रश्न पूछे गए हैं और तीनों प्रश्न दो दो अंक के हैं। और ऐसा नहीं है कि अलग अलग प्रश्नों को डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है, बल्कि तीनों को मिला करके डेढ़ सौ शब्द होने चाहिए, ठीक है। अथवा में अगर पहला वाला नहीं आता है तो नीचे वाला कर सकते हैं कि सत्याग्रह का क्या अर्थ है, महात्मा गांधी द्वारा चलाए जाने वाले किन्हीं दो सत्याग्रह आंदोलनों का उल्लेख कीजिए, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन कितने नंबर आ, नंबर के हैं, छः नंबर के हैं और डेढ़ सौ शब्दों में आपको लिखना है। अब आता है मानचित्र संबंधी प्रश्न। इसमें क्या होता है कि पाँच अंक इतिहास से अब प्लस पाँच अंक भूगोल से होते हैं, यानी दस अंक आपको मानचित्र से दिया जाता है। इसमें क्या होता है कि जी के टाइप जैसा क्वेश्चन पूछा जाएगा, यानी जो चैप्टर आप पढ़े रहेंगे उसी में से उठा करके क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। स्थान का नाम पूछ लेगा, सन पूछ लेगा, ठीक है। तो उत्तर के साथ साथ मानचित्र में भी आपको दिखाना पड़ेगा, तभी आपको दस नंबर दिए जाएंगे। जैसे यहाँ पर लिखा गया है कि निम्नलिखित स्थानों को भारत के रेखा मानचित्रों में डॉट चिन्ह द्वारा नाम सहित दर्शाइए, सही नाम व सही अंकन हेतु आधा प्लस आधा यानी एक अंक निर्धारित है। अगर केवल उत्तर देते हैं इसका तो आधा नंबर दिया जाएगा, अगर मानचित्र में भी दिखा देते हैं तो एक नंबर आपको दिया जाएगा। जैसे वह नगर जहां जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, तो इसका उत्तर भी आपको देना है, फिर इसको मानचित्र में दिखाना भी है, ठीक है। तो ऐसे ही पांच प्रश्न होंगे तो पाँच नंबर यहाँ से मिल जाएगा। अब दिया है कि केवल दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के विकल्प के रूप में, यानी जो दृष्टिबाधित हैं उन्हें केवल इन प्रश्नों का उत्तर देना है जो यहाँ पर नीचे दिए हुए हैं, उन्हें मानचित्र में नहीं दिखाना है, ठीक है। यहाँ पर लिखा गया है कि मानचित्र का प्रयोग न कीजिए। ऐसे ही दूसरा अगला मानचित्र जो कि भूगोल से देगा, दिए गए भारत के मानचित्र में निम्नलिखित को दर्शाइए। पश्चिम बंगाल का एक राष्ट्रीय उद्यान जिसको एक आयत चिन्ह द्वारा दर्शाना है, तो इसमें भी वही काम करना है, पहले इसका उत्तर देना है, फिर इसको उसके बाद इसको मानचित्र में दिखाना है। तो अगर आप पूरा कर देते हैं तो दस नंबर यहाँ से मिल जाएगा। और नीचे वही है, दृष्टिबाधित के लिए केवल इसका उत्तर देना होगा, तो आप दस नंबर पा जाएंगे। तो यही है सामाजिक विज्ञान का मॉडल पेपर। यही पैटर्न आपका बोर्ड एग्जाम दो हज़ार चौबीस जो होने वाला है वही उसमें आएगा। और ज़्यादातर क्वेश्चन इससे फंसते भी हैं, तो मैं इसका सॉल्यूशन आपको कराऊंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। मैंने केवल आज आपको पैटर्न बताया है जिससे आपको थोड़ा संतुष्टि मिले कि मेरा पेपर कैसा आएगा, ठीक है। तो आज आपको पता चल गया होगा कि आपका पेपर कैसा आएगा, कैसे कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे, कितने अंक तक प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो जो प्रश्न ज़्यादा से ज़्यादा कितने मार्क्स का पूछा गया है, तो छः मार्क्स तक पूछा गया है, जो कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, ठीक है। तो छः नंबर तक प्रश्न पूछे जा सकते हैं, तो आपको उसी के हिसाब से डेढ़ सौ शब्दों तक कम से कम लिखना आना चाहिए, तब जा कर के पूरा अंक मिलेगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।